हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल marine world में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा प्रॉपर्टी डीलर कैसे बने और इससे जुड़ी सारी जानकारी दूंगा आप लोगों को इस वीडियो में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में प्रॉपर्टी डीलर कैसे बने, प्रॉपर्टी डीलर बनने के लिए क्या करें, इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूं। दोस्तों, यह कंपटीशन का समय है और इस प्रतियोगिता के दौरान नौकरी मिल पाना बहुत कठिन हो गया है, जिसके लिए कई बेरोजगार युवा नौकरी की तलाश में हैं। लेकिन इस समय कंपटीशन काफ़ी बढ़ गई है, जिससे युवाओं को रोज़गार नहीं मिल रहा है और बेरोजगार युवा नौकरी की तलाश से निराश होकर अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने का फैसला लेते हैं, जिसमें वे कड़ी मेहनत करके अपने बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं। उन्हीं व्यवसायों में से एक बहुत प्रसिद्ध और लोकप्रिय व्यवसाय है संपत्ति डीलर का, जिसे हम प्रॉपर्टी डीलर भी कहते हैं, जिसकी शुरुआत आप स्वयं करते हुए प्रगति की नई ऊंचाइयों को छू सकते हैं। यदि आप भी प्रॉपर्टी डीलर बनने के बारे में सोच रहे हैं या प्रॉपर्टी डीलर बनकर अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर हम प्रॉपर्टी डीलर की बात करें तो प्रॉपर्टी डीलर को संपत्ति डीलर या रियल एस्टेट एजेंट भी कहते हैं। एक प्रॉपर्टी डीलर का काम संपत्ति के विक्रेता और संपत्ति के खरीदार के बीच रहकर सौदे के अंजाम पर पहुंचाना होता है, क्योंकि प्रॉपर्टी डीलर प्रॉपर्टी बेचने तथा प्रॉपर्टी खरीदने वाले दोनों पक्षों के बीच रहकर दोनों पक्षों को सहायता प्रदान करता है और दोनों पक्षों के बीच अंतिम सौदे को अंजाम देता है, जिसमें प्रॉपर्टी डीलर को दोनों पक्षों से कमीशन के रूप में लाभ प्राप्त होता है। प्रॉपर्टी डीलर का काम एक एजेंट की तरह होता है, जिसमें प्रॉपर्टी डीलर को प्रॉपर्टी देखनी होती है और उस प्रॉपर्टी के मालिक से मिलना होता है, संपत्ति के लिए ग्राहक ढूंढना होता है, दोनों पक्षों को संपत्ति की जानकारी देना और दिखाना भी इनका काम होता है। दोनों पक्षों को पक्षों के बीच संपत्ति की डील फाइनल कराना भी प्रॉपर्टी डीलर का काम होता है। प्रॉपर्टी डीलर डील फाइनल हो जाने के बाद प्रॉपर्टी के पेपर वर्क करते हैं। पेपर वर्क की देखभाल ठीक से करना भी प्रॉपर्टी डीलर का काम होता है। प्रॉपर्टी डीलर प्लॉट पर बिल्डिंग बनवाते हैं। प्रॉपर्टी डीलर प्रॉपर्टी लोन दिलाने में सहायता भी प्रदान करते हैं। किराएदारों की जानकारी जुटाकर उनका एग्रीमेंट भी बनवाना बनवाना भी प्रॉपर्टी डीलर का ही काम होता है। मकान और दुकान में बिजली तथा पानी की व्यवस्था को देखना भी प्रॉपर्टी डीलर का ही काम होता है। अगर आप प्रॉपर्टी डीलर बनना चाहते हैं तो आपको व्यवसाय का तजुर्बा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रॉपर्टी डीलर बनने के लिए डीलर से जुड़ी सारी जानकारी होना बेहद ज़रूरी है, जिसके लिए आप किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में जाकर कोर्स कर सकते हैं और छः महीने या एक साल का एक्सपीरियंस गेन करके आप एक अच्छा प्रॉपर्टी डीलर बन सकते हैं।
अगर आप प्रॉपर्टी डीलर का व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए अधिक टेक्निकल एजुकेशन की आवश्यकता नहीं है, जिसके लिए आप किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में इसका कोर्स करके छः महीने या एक साल का एक्सपीरियंस प्राप्त करके आसानी से अपना प्रॉपर्टी डीलर का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। और ख़ासकर इस व्यवसाय में तजुर्बा होना बहुत ज़रूरी है, जिससे आप यह जान पाएंगे कि किस माध्यम से आप संपत्ति का पता लगा सकते हैं, आपको ग्राहक कैसे मिल सकते हैं और इसके लिए कौन से कानूनी दस्तावेज आवश्यक हैं। प्रैक्टिकल वर्क कैसे करें, साथ ही फ्लैट और ज़मीन से संबंधित जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक अच्छा प्रॉपर्टी डीलर बनने के लिए इन सभी बातों की जानकारी होनी चाहिए। अगर आप एक अच्छे प्रॉपर्टी डीलर बनना चाहते हैं तो आपको प्रॉपर्टी पर खास नज़र रखनी होगी, साथ ही प्रॉपर्टी की पूरी जानकारी भी रखनी होगी, क्योंकि इसमें आपको कौन सी संपत्ति खरीदनी है और कौन सी संपत्ति बेचनी है, इस पर आपको अधिक नज़र रखने की ज़रूरत है, तभी आप अपने ग्राहकों को अपने काम से अपनी ओर आकर्षित कर पाएंगे। बात करें प्रॉपर्टी पर कैसे नज़र रखें, तो आप इंटरनेट पर Magic Bricks, ninety nine acre, Quikr, common floor और अन्य वेबसाइटों से संपत्ति की जानकारी पा सकते हैं। दैनिक रोजगार से आपको रोजाना प्रॉपर्टी के बारे में जानकारी मिलेगी। सोशल नेटवर्क ग्रुप के माध्यम से या फिर फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप से भी प्रॉपर्टी के बारे में अच्छी जानकारी निकाली जा सकती है। आपको ज़्यादातर लोगों के संपर्क में रहना चाहिए। अगर आपकी अच्छी और अधिक पहचान है तो संपर्क के जरिए आप संपत्ति के बारे में पता लगा सकते हैं। एक अच्छा प्रॉपर्टी डीलर बनने के लिए आपके पास ग्राहकों के बारे में अधिक से अधिक जानकारी होनी चाहिए। अगर आप ग्राहकों की जानकारी रखना चाहते हैं तो कुछ सुझावों का पालन करना होगा, जैसे कि अपना ऑफिस खोलें और ऑफिस ऐसी जगह पर होना चाहिए जहां ग्राहकों से संपर्क करना आसान हो। आप अखबारों में छोटे छोटे एडवर्टाइजमेंट में अपना मोबाइल नंबर या पता देकर ग्राहकों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आप अपनी खुद की वेबसाइट बनाकर और इसे गूगल, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आदि पर प्रमोट करके भी आसानी से अपने कस्टमर्स बना सकते हैं। एक प्रॉपर्टी डीलर को फ्रेंडली होना चाहिए ताकि उसके आसपास के लोग उसे उसके सही नाम से जान सकें। आप किसी ऐसे व्यक्ति से दोस्ती कर सकते हैं जिसे आपके क्षेत्र के अधिकांश लोग जानते हैं, क्योंकि इससे आपको अपने बिजनेस में काफ़ी मदद मिलेगी। साथ ही आपको अपनी प्रॉपर्टी डीलर की मार्केटिंग खुद करनी होगी, जिसके लिए आपको अपने ऑफिस के आसपास पर्चे बांटने होंगे और होर्डिंग लगवाने होंगे ताकि लोग आपके बारे में अधिक से अधिक लोग आपके बारे में जान सकें। बात करें प्रॉपर्टी डीलर फील्ड में मुनाफा कैसे कमाएं, तो प्रॉपर्टी से संबंधित मुनाफा आप चार श्रेणियों में कमा सकते हैं, जैसे कि कॉमर्शियल, जैसे कि बिजनेस के लिए दुकान, मकान जिसमें लोग रहते हैं, आप यहाँ से भी मुनाफा कमा सकते हैं।
खाली प्लॉट, आप इससे भी मुनाफा कमा सकते हैं। Industrial factory, manufacturing unit setup करने के लिए जगह। तो आप इन चार तरीकों से मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों, प्रॉपर्टी डीलर बनने के लिए पहले किसी भी तरीके का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना होता था, लेकिन आजकल धोखाधड़ी काफ़ी बढ़ गई है, जिसके चलते सरकार ने इस क्षेत्र में भी प्रॉपर्टी डीलर बनने के लिए रेरा में रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य कर दिया है। अगर आप प्रॉपर्टी डीलर बनना चाहते हैं तो आपको रेरा ऑफिस जाकर एप्लीकेशन फॉर्म लेना होगा। अगर आप इसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा, जिसमें आपको अपनी सही जानकारी भरनी होगी। सभी सही जानकारी भरने के बाद आपको आ, फीस का रजिस्ट्रेशन फीस का भुगतान करना होगा, जिसे अब घटाकर दो हज़ार रुपये कर दिया गया है। हालांकि पहले इसके रिन्यूअल की फ़ीस पाँच हज़ार रुपये थी, लेकिन अब यह शुल्क घटाकर दो हज़ार रुपये कर दिया गया है। रजिस्ट्रेशन फॉर्म के साथ फीस का भुगतान करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ट्रांजैक्शन I D भेज दी जाएगी, जिसमें ट्रांजैक्शन नंबर लिखा होगा, जिसकी आप प्रिंट आउट ले सकते हैं। अगर आपकी रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो आप प्रॉपर्टी डीलर का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जाना प्रॉपर्टी डीलर कैसे बने और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अपने फ्रेंड्स तक इसे ज़रूर शेयर करें और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।